आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question है अपना, two wires are fixed in a sonometer. The tension, the tension are in the ratio eight is to one. The lengths are in the ratio thirty six is to thirty five. The diameter are in the ratio four is to one. Density of the material are in ratio one is to two. Lower frequency of the setting is 360 hertz. The beat frequency अपन से क्या है पूछा, the beat frequency when the two wires are sounded together. देखो पहले गिवन डेटा बहुत ज़्यादा है तो वो एक बार अपन लिख लेते हैं। गिवन क्या क्या गिवन है, सबसे पहले tension that is T one by T two is equals to eight by one. Second thing है वो गिवन है L one by L two, L one by L two is equals to thirty six by thirty five. Third चीज़ क्या गिवन है, डायमीटर का ratio D one by D two four is to one. Third thing वो बाद में क्या है, तीन चीज़ तो अपन को ये गिवन है। फिर अपन को फ्रीक्वेंसी एफ वन अपन को गिवन है, ठीक है, 360 हर्ट्ज। तो पहले तो अपन को एफ टू बताना है and then difference of F one minus F two वो बताना है अपन को, ठीक है, बीट फ्रिक्वेंसी जो है। तो अब देखो मैं क्या बोल सकती हूँ कि किसी भी स्ट्रेच स्ट्रिंग में अपन जो फ्रिक्वेंसी लिखते हैं उसका क्या वैल्यू होता है, F is equals to one by two L under root T by pi R square rho, यही तो होता है ना अपना जी। किसी भी एफ, अ, स्ट्रेच स्ट्रिंग में फ्रिक्वेंसी अपन ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब अपन अगर एफ वन ऐसे, ओ देखो इसमें आर क्या होता है अपना, आर क्या होता है डी बाई टू, तो आर स्क्वायर क्या हो जाएगा D by D square by four. तो इसमें अगर अपनी वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे ना तो आएगा one by two L T by pi D square, four ऊपर चला जाएगा, फोर स्क्वायर रो, ठीक है। अब फोर को बाहर लेके जाएंगे तो ये टू बाहर आएगा, तो टू से टू कैंसिल, तो अपना क्या बच जाएगा overall one by L T pi D square rho, ये अपना आ जाएगा, ठीक है। तो अब देखें अगर मैं ऐसे एफ वन लिखूं और एफ टू लिखूं तो F one by F two करूं अगर मैं ऐसे F one by F two, तो F one one by L one under root T one pi D one square by rho one, ठीक है। और ऐसे एफ टू, तो एफ टू क्या हो जाएगा F one by F two, तो one by L two upon T two by pi D two square rho two, ठीक है। और अपन को जो एफ वन है उसका वैल्यू गिवन है और एफ टू अपन को फाइंड आउट करना है। तो एफ वन में क्या लिख सकती हूँ, एफ वन थ्री कितना है, थ्री सिक्सटी, ऑल राइट। तो three sixty by F two, ठीक है, यहाँ पे कितना आ गया one by L one T one pi D one square rho one into L two pi D two square rho two by T two, ठीक है, ये अपना आ गया। तो अब क्या लिख सकते हैं इसको, L two by L one T one by T two, ठीक है, पाई से pi cancel, D two by D one का square rho two by rho one, ठीक है। तो ये कितना आ गया अपना three sixty by F two, ठीक है। अब L two by L one इनका रेशियो अपने क्या क्या गिवन है, L two by L one, L two by L one given thirty six by thirty five, thirty six by thirty five root over T one by T two अपन को क्या गिवन है, T one by T two और D two by D one, T one one by four D two by D one कितना हो जाएगा अपना, ये अपन को चाहिए तो वो वन बाई फोर हो जाएगा, और T one by T two eight और ये वन बाई फोर, ये हो गया एट और ये वन बाई फोर उसका स्क्वायर, और rho two by rho one कितना है अपना, rho two by rho one, one by two, ये rho one by rho two है, ठीक है, तो वो टू बाई, ये कितना हो जाएगा two by one, all right. तो ये अपना इतना आ गया, तो three sixty by F two, ठीक है। तो अब देखिए इसमें ए टू जा सिक्सटीन, वन बाई फोर का स्क्वायर, तो सिक्सटीन बाई सिक्सटीन कितना हो गया वन, ठीक है। तो यहाँ पे तो कितना हो जाएगा रूट ओवर वन तो कितना है वन ही होता है, thirty six by thirty five, three sixty F two, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आ गया F two is equals to three sixty into thirty five by thirty six hertz, ठीक है। तो एफ टू कितना आ गया अपना F two is equals to ये टेन जा तो थ्री फिफ्टी हर्ट्स। तो अपना जो बीट फ्रिक्वेंसी होगा, बीट फ्रिक्वेंसी क्या होता है, 360 minus 350 hertz which is equals to 10 hertz. तो अपना बीट फ्रिक्वेंसी 10 आ गया, तो कितना आ गया द बीट फ्रिक्वेंसी, तो अपना ऑप्शन जो डी है वो करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। Okay, thank you students.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।